सभी ट्रेडर्स को और इन्वेस्टरों को नए साल की शुभकामनाएँ। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे तीन स्टॉक जिसमें आप अपना पैसा लगाकर अधिक रिटर्न कमा सकते हैं, जिसमें मैं बताऊँगा बेस्ट तीन पेनी स्टॉक जो कि दस रुपये से कम के होंगे और दूसरे तीन स्टोर जो कि लार्ज कैप और मिड कैप कंपनी के होंगे जिसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। ये स्टॉक हमने अपनी रिसर्च और एनालिसिस करके निकले हैं। आप भी अपना एनालिसिस करके ही पैसा इन्वेस्ट करें। ये केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है, जो तीन स्टॉक लार्ज कैप और मिड कैप वाले हैं। ये हमने शून्य बाय फिनवेजिया के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हेल्प के द्वारा निकाले हैं। हालाँकि एफ यह एक इजराइल बेस्ड AI कंपनी है, जिसका गठबंधन शून्य बाय फिनेशिया के साथ हुआ है। यह आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग के लिए स्टॉक सजेस्ट करने के लिए अपना एनालिसिस लगाकर आपको बताता है, जिसमें दिखाए गए ग्रीन कलर में जो स्टॉक है। इसका मतलब यह है कि ये आने वाले समय में बुलिश रह सकते हैं और जो रेड कलर में दिख रहे हैं वे आने वाले समय में बेरिश रह सकते हैं। ये आप समय के अनुसार इसमें चुन सकते हैं। AI का उपयोग अभी सिर्फ स्पेसिफिक शून्य डीमैट होल्डर ही कर सकते हैं। जिस किसी ने भी शून्य फिनवासिया में डीमैट अकाउंट नहीं खुला रखा है तो वह नीचे दिए गए लिंक से खुलवा सकता है। इसमें आपकी ब्रोकरेज नहीं लगती है, जिससे कि आपको एक महीने का ब्रोकरेज का जो भी पैसा आप इतने दिनों से दे रहे हैं वह आपका बच जाएगा। पर यह आपकी पसंद पर निर्भर करता है, आप किसमें डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं और ट्रेडिंग किसमें करना चाहते हो। यह आपका अपना फैसला हो सकता है। यानी कि जिसने भी डीमैट अकाउंट खुलवा रखा है शून्य में, जिसमें कोई चार्ज नहीं लगता है ब्रोकरेज का। आप सभी लोग AI की मदद से अपने बेहतरीन स्टॉक बाय और सेल करने के हिसाब से ढूंढ सकते हो। जैसा कि हम इसमें देख सकते हैं, इसमें एक नया बेटा वर्जन आया है जिसमें AI की मदद से आप परफॉर्म करने वाले स्टॉक को सर्च कर सकते हो और उसमें ट्रेडिंग कर सकते हो। लेकिन हमें पूरी तरीके से AI पर डिपेंड नहीं होना है, हमें अपनी रिसर्च भी कर लेनी है। और जिन्होंने फिनवासिया में डीमैट अकाउंट नहीं खुला रखा है और किसी और में ट्रेडिंग करते हैं, उनको मैं डायरेक्ट बता देता हूं, जो कि हमने रिसर्च करके निकले हैं। वो थ्री स्टॉक तो बात कर लेते हैं। पहले स्टॉक के बारे में जो कि AI की मदद से निकाला गया है, वह पहले स्टॉक है अदानी ग्रीन। इसमें हमने ज्यादा फंडामेंटल रिसर्च नहीं करी है, सिर्फ चार्ट की एनालिसिस के हिसाब से शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट देने वाला स्टॉक निकाला है, जो कि टेक्निकल बेस पर होगा, इसको हम बाय कर सकते हैं। दूसरा स्टॉक है steel authority of India limited. हम चाहे तो इन सभी स्टॉक के बारे में डिटेल से बता सकते हैं, इनके फंडामेंटल, लेकिन हमारा काम आपको सिर्फ कम समय में नॉलेज प्रोवाइड करना है डिटेल से। आप अपना रिसर्च खुद कर सकते हो, जो कि स्कैनर वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा।
तो हम डायरेक्ट बात कर लेते हैं स्टॉक के बारे में, जो कि आप बाय कर सकते हो। अब आ जाता है तीसरा स्टॉक जो कि थोड़ा रिस्की हो सकता है, वह है ग्रीन पैनल। लेकिन आपको अदानी ग्रीन और steel authority of limited company में ही अधिक ध्यान देना होगा। यहां पर बाइंग का मोमेंटम हो सकता है, जैसा कि AI ने बताया है और टेक्निकल एनालिसिस में यही देखने को मिलता है कि यह आने वाले कुछ ही समय में थोड़ा बाइंग मोमेंटम दे सकता है। फिर भी हम बताना चाहेंगे कि हम आरबीआई रजिस्टर्ड नहीं है। आप अपना पैसा इन्वेस्ट करने से पहले अपने एडवाइजर की सलाह जरूर ले लेंगे। अब वीडियो में आगे बढ़ाने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको जानकारी पसंद आती है हमारे चैनल की। तो अब बात करते हैं PENNY STOCKS के बारे में। तो उसमें निकाल कर आती है पहली company easy trip planner limited. Penny stock वह होते हैं जिनकी प्राइस बहुत कम होती है और जिनके बढ़ाने के चांस सबसे ज्यादा होते हैं, जो कि अपने आप में रिस्की तो होते हैं लेकिन इनमें रिटर्न सबसे ज्यादा मिलने के चांस भी होते हैं। तो आप अपने पोर्टफोलियो का एक छोटा हिस्सा PENNY STOCKS पर भी लगा सकते हो। बात करते हैं पहले stock easy trip planner limited के बारे में। तो यह कंपनी ट्रैवलिंग से रिलेटेड बिजनेस करती है, यानी कि यह ऑनलाइन बुकिंग की सर्विस प्रोवाइड करती है, जैसे कि hotel booking, travelling, train, bus आदि। ये पैसा डायरेक्ट कस्टमर से नहीं लेते हैं तो ये कस्टमर को सुविधा देते हैं, लेकिन इनका कमीशन डायरेक्ट बड़ी बिजनेस डील से होता है, जैसे ये होटल वगैरह से अपना कमीशन लेते हैं। ये कंपनी आगे चलकर ग्रोथ कर सकती है, ये हमने अपने रिसर्च से के द्वारा निकाला है। अब बात करते हैं दूसरे स्टॉक जिसका नाम है कि के एम शुगर मिल्स एलटीडी। ये कंपनी फ्लेक्सी फ्यूल में काम आने वाले एथेनॉल को बनाती है। जानकारी के लिए बता दूं, फ्लेक्सी फ्यूल वह फ्यूल है जो पेट्रोल और डीजल को मिलाकर इसमें एथेनॉल मिलाया जाता है, जिससे यह फ्यूल बनता है। यह फ्यूल आपकी गाड़ी में बी एस सिक्स वाले इंजन के आने वाले अपग्रेड वर्जन में यू एस होता है, जो कि आने वाले समय में इसको पूरा भारत में फैलाने का प्रोग्राम गवर्नमेंट के द्वारा चल रहा है। कुल मिलाकर यह है कि आने वाला समय पेट्रोल डीजल के बजाय इलेक्ट्रिकल व्हीकल का होगा, लेकिन इसी के साथ एक दूसरा ऑप्शन फ्लेक्सी फ्यूल वाले वाहनों का भी होगा, जो कि पेट्रोल डीजल और इथेनॉल से मिलकर बने हुए फ्यूल से चलेंगे। इससे आप समझ सकते हो कि ये कंपनी एनर्जी सेक्टर में काम करती है और ये जो फ्यूल मैंने बताया है, इस फ्यूल को बनाने वाला जो एथेनॉल है, इसका प्रोडक्शन ये कंपनी करती है, जिससे आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में ये कंपनी बहुत अच्छी तेजी में रह सकती है। अब बात करते हैं तीसरी कंपनी। यह कंपनी भी बताए गए दो स्टॉक से थोड़ा ज्यादा रिस्की रहेगी। इसका नाम है जील अक्वा एलटीडी।
ये कंपनी समुद्र से निकलने वाले झील और छोटी मछलियों का एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस करती है, जो कि खाद्य सामग्री की आपूर्ति से रिलेटेड काम होता है, या उनका रखरखाव के साथ उनका प्रोडक्शन का भी काम करती है। ये भी आने वाले समय में बढ़ती जनसंख्या के खाद्य को पूरा करने के लिए जो समुद्र से उत्पन्न होता है भोजन, उसका एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने में ये कंपनी अपना सर्विस प्रोवाइड करती है। बताए गए स्टॉक को आपको अपनी एनालिसिस के आधार पर देखना है और उसमें टेक्निकल और चार्ट सभी का अध्ययन करना है और अपने हिसाब से ही इन्वेस्ट करना है। हमारे कहने भर से आपको इन्वेस्ट नहीं करना है, आपको अपना एनालिसिस हमेशा करना है। धन्यवाद।